इस तरह की पत्थरबाजी और फायरिंग का पैटर्न देश के कई इलाकों में एक साथ दिखाई दिया। कई जगहों पर देवी विसर्जन पर हमले हुए। कुछ उदाहरण मैं आपको दिखाता हूं। पश्चिम बंगाल में कम्युनल टेंशन हुई। हावड़ा के श्यामपुर इलाके में पूजा पंडाल को निशाना बनाया गया। पूजा पंडाल में तोड़फोड़ की गई, आगजनी की घटना हुई और हावड़ा की इस घटना के कई वीडियो बीजेपी के नेता शुभेंदु अधिकारी ने जारी किए। इन वीडियोज में आपको साफ-साफ दिखेगा कि सैकड़ों लोग सड़क पर हंगामा कर रहे हैं, तोड़फोड़ कर रहे हैं और दुर्गा पूजा के पंडाल को निशाना बना रहे हैं। शुभेंदु अधिकारी ने इल्जाम लगाया कि दंगाइयों के ग्रुप ने श्यामपुर पुलिस स्टेशन से लौटते वक्त एक पूजा पंडाल पर हमला किया और जिस घाट पर मूर्ति का विसर्जन किया जा रहा था वहां पत्थर फेंके। इन लोगों ने पूजा पंडाल में आग भी लगा दी। जब इस घटना के बारे में ज्यादा जानकारी लेने की कोशिश की तो मालूम हुआ कि झगड़े की शुरुआत पांच दिन पहले हुई थी। आठ अक्टूबर को श्यामपुर में व्यापारी संघ ने पूजा पंडाल लगाया, जिसमें सर्वधर्म समभाव की थीम रखी गई थी। सभी धर्मों के देवी देवताओं के चित्र लगाए गए थे, लेकिन मुस्लिम समाज के लोगों ने इस पर आपत्ति जताई। आयोजकों ने नाराज लोगों की मांग पर अपना थीम बदल दिया। इसके बाद मामला खत्म हो गया, लेकिन कल फिर इसी बात को लेकर हंगामा शुरू हुआ। मुस्लिम समाज के कुछ लोगों ने पहले श्यामपुर पुलिस स्टेशन पर हमला किया। पुलिस ने हालात को काबू में पाने के लिए लाठीचार्ज किया तो बात बिगड़ गई। आसपास के इलाके में तोड़फोड़ और आगजनी शुरू हो गई और इसके बाद पूजा पंडाल को भी निशाना बनाया गया। इसी तरह की खबर झारखंड के गढ़वा से भी आई। गढ़वा में पत्थरबाजी हुई, आगजनी हुई। असल में गढ़वा डिस्ट्रिक्ट के एक गांव में विसर्जन से पहले शोभा यात्रा निकल रही थी, लेकिन पुलिस ने प्रोसेशन में शामिल लोगों को जुलूस के परंपरागत रास्ते से निकालने की परमिशन नहीं दी। पुलिस का कहना था इस रास्ते में मुस्लिम बहुल इलाका है, गड़बड़ी हो सकती है, लेकिन जुलूस में शामिल लोगों का तर्क था कि हर साल जुलूस इसी रास्ते से निकलता है। कोरोना के वक्त भी पाबंदियों के कारण ये रास्ता बंद हो गया था, लेकिन अब तो ऐसी कोई पाबंदी नहीं है। इसी बात पर झगड़ा हुआ, बात बढ़ी तो पुलिस ने लाठियां चलाई। इससे नाराज होकर लोगों ने भी पथराव शुरू कर दिया। आयोजकों का कहना था कि पुलिस ने उनके साथ ज्यादती की, उन्हें बेवजह रोका, जबकि पिछले 50 साल से वो इस परंपरा को इसी तरह निभाते आ रहे हैं। तेलंगाना में भी सांप्रदायिक सद्भाव को खराब करने की कोशिश हुई। पिछले सात में दूसरी बार देवी दुर्गा की मूर्ति को खंडित किया गया। सिकंदराबाद में आज सुबह मंदिर में घुसकर देवी मां की मूर्ति को जमीन पर गिरा दिया गया और इस घटना का सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ गया। ये तस्वीरें हैदराबाद से सटे सिकंदराबाद के मुत्यालम्मा मंदिर की हैं।
जहाँ सुबह करीब चार बजे एक व्यक्ति मंदिर के अंदर घुसा और उसने मां दुर्गा की मूर्ति पर अटैक कर दिया, मूर्ति पर हमला किया और उसके बाद मूर्ति को गिरा दिया। जैसे ही इस बात की जानकारी आसपास के लोगों को मिली, लोगों का गुस्सा फूट पड़ा। हजारों लोग मंदिर के परिसर में इकट्ठा हो गए। तेलंगाना की सरकार के खिलाफ नारे लगाए गए। प्रदर्शन करने वालों में महिलाएँ भी थी जो सड़क पर बैठ गईं और नारेबाजी करने लगी। मामला बढ़ता देखकर पुलिस ने धरना प्रदर्शन खत्म कराने की कोशिश की, लेकिन लोग नहीं माने, जिसके बाद पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को जबरन उठाया और डिटेन करके पुलिस स्टेशन भेज दिया। इस मामले में तूल पकड़ा तो सिकंदराबाद पुलिस ने सबसे पहले बीजेपी के नेता टी राजा सिंह को हाउस अरेस्ट कर लिया। बीजेपी के कुछ और नेताओं को मौके पर न जाने की हिदायत दी गई, लेकिन बात फैल चुकी थी। बीजेपी के कई नेता मौके पर पहुँच गए। केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी, सिकंदराबाद कैंट से बीजेपी के एमएलए श्री गणेश नारायण, हैदराबाद से असदुद्दीन ओवैसी के खिलाफ लोकसभा चुनाव लड़ने वाली माधवी लता, इनके समेत बीजेपी के कई बड़े नेताओं ने मंदिर में पहुंचकर घटना का विरोध किया। जी किशन रेड्डी ने कहा, तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार एआईएमआईएम के हाथ का खिलौना बन चुकी है और इसीलिए ऐसी घटनाएँ लगातार हो रही हैं, लेकिन हिंदू अब इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे।
हैदराबाद में आज जो मुत्यालम्मा मंदिर है, लगातार 10-15 साल से गणेश चतुर्थी से लेके हर दिन इधर अच्छा कार्यक्रम हो रहे, शांति से हो रहे। इधर कोई मुस्लिम समाज भी नहीं है, पूरे हिंदू समाज रहते हैं। कभी ऐसा इंसिडेंट कभी देखे नहीं, कोई कम्युनल क्लैशेस नहीं है इस इस एरिया में। मगर जानबूझकर इस शांति एरिया को डिस्टर्ब करने के लिए ये लोग प्रयास कर रहे। मैं दुर्भाग्य हैदराबाद में लगातार जो भी पार्टी सत्ता में रहते हैं, मजलिस पार्टी से मिलके ऐसे फोर्सेस को सपोर्ट करते हैं। मजलिस पार्टी के हाथ में खिलौना बनकर ये सरकार काम करते हैं। मजलिस पार्टी के इशारे पर पुलिसों का अलग काम करते हैं हैदराबाद शहर में। इसके लिए बहुत प्रॉब्लम है। हमारा मंदिरों को, हिंदू समाज को रक्षा के लिए हैदराबाद के जनता हो, तेलंगाना का जनता हो, देश के हिंदू हो, पूरा तैयार है।
टी राजा सिंह तो हाउस अरेस्ट थे, लेकिन उन्होंने भी एक वीडियो स्टेटमेंट जारी किया। टी राजा सिंह ने कहा, कांग्रेस और ओवैसी की मिली भगत है, दोनों को मुस्लिम वोटों की फिक्र है, इसलिए देवी की मूर्ति तोड़ने वालों को मानसिक रोगी बताकर छोड़ दिया जाता है।
मुत्यालम्मा एक बहुत ही अच्छा सा एक माता जी का मंदिर है। कल रात कुछ असामाजिक तत्वों ने उस मंदिर पर हमला किया। वीडियो में क्लियर है, एक व्यक्ति अंदर जा रहा है, हमारी माताजी की प्रतिमा पर लात मार रहा है, हमारी माताजी की प्रतिमा को गिराकर खंडित कर रहा है। क्लियर है सीसीटीवी कैमरे में, तो पुलिस झूठ नहीं बोल सकती है। इसलिए जो फैक्ट है वो सामने आना चाहिए। और दो लोग थे इसके सहयोग में और कितने लोग थे इसके सहयोग में, सभी लोगों को अरेस्ट करना है। यहाँ मैं डिमांड पुलिस कमिश्नर से करता हूँ।
बीजेपी के नेताओं ने तेलंगाना में कांग्रेस की सरकार पर सवाल उठाए। तेलंगाना सरकार से तो इस पर कोई रिएक्शन नहीं मिला, लेकिन कांग्रेस के लीडर वी हनुमंत राव ने कहा, पुलिस को आरोपी पर सख्त कार्रवाई करनी चाहिए ताकि आगे से ऐसी घटनाएँ न हो।
चार दिन पहले नामपल्ली पे भी ऐसी डिस्ट्रॉय करे अम्मावार को। इस पे मैं यही बोलना चाह रहा हूँ, पुलिस सेवन डेज जब भी मूर्ति लगाते, मूर्ति लगा के वो लेके जाके टैंक बंड में मिलाए तक मूर्तियों को अम्मावार को प्रोटेक्शन देना चाहिए और कौन कल्प्रिट है उसको सीरियस एक्शन लेंगे तो नेक्स्ट ईयर कोई भी ऐसे काम नहीं करते।
कर्नाटक के बेलगावी में मूर्ति विसर्जन के जुलूस पर हमला हुआ। बेलगावी के सोलापुरा गाँव में माँ दुर्गा की मूर्ति का विसर्जन हो रहा था। शोभा यात्रा निकाली गई थी। जुलूस में भजन गाए जा रहे थे। जैसे ही ये शोभा यात्रा एक दरगाह के सामने से गुजरी, वहां मौजूद लोगों ने लाउडस्पीकर बंद करने को कहा। जुलूस में शामिल लोगों ने इसका विरोध किया तो उन पर हमला हो गया। लोगों को दौड़ा दौड़ा कर पीटा गया। हालांकि कुछ ही देर में पुलिस फोर्स मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने लाठीचार्ज करके भीड़ को तितर बितर कर दिया। फिलहाल इस इलाके में शांति है। मूर्ति विसर्जन पर इतनी सारी जगहों पर हमले, पथराव, फायरिंग एक खतरे की घंटी है, चेतावनी है, एक बड़ी साजिश का संकेत है। हालांकि इसे लेकर दोनों तरफ के अपने अपने तर्क हैं। पिछले हफ्ते केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह जब आपकी अदालत में आए थे तो उन्होंने कहा था, देश में आज़ादी के बाद से अब तक एक भी ऐसा इंसिडेंट नहीं हुआ जब किसी ने ताजिए के प्रोसेशन पर पत्थर फेंके हों, पर अब जगह जगह हिंदुओं की धार्मिक यात्राओं पर हमले होते हैं। उन्होंने ये भी कहा था कि जहां जहां मुसलमानों की संख्या ज्यादा होती है उन इलाकों में ऐसी घटनाएं होती हैं। मुस्लिम पक्ष का कहना है कि आरएसएस और बीजेपी के लोग जानबूझकर मुसलमानों को टारगेट करते हैं। वो मॉब लिंचिंग की घटनाओं का जिक्र करते हैं। दोनों तरफ से कहा जा रहा है कि अब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, टिट फॉर टैट होगा, ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। मुझे लगता है ये जवाब देने की धमकी चाहे इधर से हो या उधर से, ये ठीक नहीं है। इससे बात बिगड़ेगी। न मूर्ति विसर्जन की यात्रा पर पत्थर फेंकना सही है, ना ही मस्जिद के सामने डीजे बजाना सही है। ऐसी बातों से किसी का भला नहीं होता।
आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने दशहरे के दिन हिंदू समाज को जो संदेश दिया था उस पर सबको विचार करना चाहिए। मोहन भागवत ने दो बातें कही थी। उन्होंने हिंदू समाज से कहा कि दुर्बल रहना अपराध है। अगर हिंदू समाज कमजोर है, असंगठित है, दुर्बल है, तो उसका मतलब अत्याचार को निमंत्रण देना है। लेकिन साथ साथ उन्होंने दूसरी बात भी कही। उन्होंने कहा इसका मतलब यह नहीं कि किसी से शत्रुता करें, इसका मतलब यह नहीं कि हिंसक बने। मौलाना महमूद मदनी ने भी थोड़े दिन पहले मुझसे कहा था कि यह देश जितना मोहन भागवत का है उतना हमारा भी है, ये देश जितना हिंदुओं का है उतना मुसलमानों का भी है। और उन्होंने ये बात भी कही थी कि टकराव के बजाय मिलकर रहने के रास्ते खोजने चाहिए और यही एकमात्र रास्ता है।